परासिया लायंस क्लब नेत्र चिकित्सालय पर एक समाज सेवी ने अनियमितताओं और फर्जीवाड़े का आरोप लगाते हुए इसकी जांच की मांग की है। हालांकि अस्पताल प्रबंधन ने आरोपों से इनकार कर दिया है। समाज सेवी ने इस मामले में अस्पताल प्रबंधन की जांच किए जाने की मांग की है।
परासिया में लायंस आई हॉस्पिटल का संचालन लायंस सेवा समिति करती है। इसमें निःशुल्क ऑपरेशन सरकार के साथ हुए अनुबंध के तहत किए जाते हैं। लेकिन अब एक समाज सेवी के द्वारा आरोप लगाया गया है कि लायंस क्लब नेत्र चिकित्सालय में फर्जीवाड़ा और अनियमितताओं की जांच होना चाहिए। लेकिन जांच का नाम सुनते ही अस्पताल प्रबंधन ने सारे आरोपों से इंकार करते हुए जांच से इंकार कर दिया, जिसको लेकर समाज सेवी ने कहा, अगर जांच नहीं हुई तो वे अनशन करेंगे।
और उसके क्या आरोप लगाया है उसको विश्लेषण किया जाएगा और उसके बाद उचित होगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी।
इसके पहले भी।
जिस व्यक्ति ने आरोप लगाया था उसने हमसे माफ़ी मांगा, नेत्रदान के ऊपर आरोप लगाया था और माफ़ी उन्होंने हमको लिख के दिया था और उस पर मामला खत्म, इसलिए उन्होंने उस पर कार्रवाई नहीं की।
ये ऑपरेशन जनता की नज़र में ये होता है कि फ्री हो रहा है, एक सेवा हो रही है, एक अच्छा कार्य हो रहा, किंतु इस एक ऑपरेशन को करने के बाद शासन इनको केंद्र सरकार से दो हजार रुपए की राशि प्राप्त होती है। जैसा कि ये आरटीआई में आप पन्ने में देखेंगे, जो कि यहाँ पे भोपाल द्वारा ये मैंने जो लगाकर ये दस्तावेज चाहा, इस पे लिखा हुआ वर्ष 2018-19 में इन्होंने 1250 ऑपरेशन किए, 2019-20 में इन्होंने चार हज़ार पाँच सौ पैंसठ ऑपरेशन किए, 2020-21 में तीन हज़ार एक सौ छियालीस ऑपरेशन किए, दो वर्ष 2021-22 में चार हज़ार एक सौ छः ऑपरेशन किए, वर्ष 2022 में चार हज़ार आठ सौ इक्यानवे ऑपरेशन किए। ये ऑपरेशन करने के उपरांत इन्होंने जो शासन से पैसा पाया, जो कि शासन ने सत्य प्रमाणित करके दस्तावेज मुझे आरटीआई के माध्यम से दिया, इस पे लिखा हुआ वर्ष 2018 में इन्होंने 25 लाख रुपए की राशि शासन से पाई, वर्ष 2019 में इक्यानवे लाख तीस हजार की राशि पाई, वर्ष 2020 में बासठ लाख बयानवे हजार की राशि पाई, वर्ष 2021 में बयासी लाख रुपए की राशि पाई और वर्ष 2022 में संतानवे हजार बयासी हजार की राशि पाई। ऐसे करोड़ों रुपए की संख्या इन्होंने प्रति ऑपरेशन 2000 रुपए के हिसाब से लिया। अब यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि इन्होंने 2000 रुपए प्रति ऑपरेशन सरकार से लिया, लेकिन वर्ष 2022 में इन्होंने जो दस्तावेज प्रस्तुत किए, उस दस्तावेज के आधार पे हमारे नोडल अधिकारी डॉक्टर कंचन दुबे, जो कि छिंदवाड़ा से हैं, इन्हें शंका हुई। इन्होंने जो विगत अभी कलेक्टर थी मैडम पटले, उनको उन्होंने शिकायत की। शिकायत के आधार पर एक जांच समिति बनी। जांच समिति में जिसमें जबलपुर की टीम, भोपाल की टीम ने हमारे क्षेत्र में आकर के जांच करी और ये सारे विषयों को राजनीतिक दबाव देकर के या अन्य महत्वाकांक्षाओं के चलते दबा दिया गया। इस विषय को उठाया नहीं गया, जिसके दस्तावेज आज मेरे पास है।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।